Hello friends, this is Bharti by profession art and craft teacher. Let's start today's work. तो आज हम बनाने जा रहे हैं bottle art. उसके लिए मैं एक फैदर बना रही हूँ। तो मैंने एक प्लेन पेपर लेकर पहले उसके ऊपर फैदर की ड्राइंग कर ली है ताकि हम अपने फैदर को एक लुक दे सकें। तो ये फाइनली एक ड्राइंग मुझे मिल गई है। तो उसके ऊपर मैं न्यूज़पेपर से छोटी छोटी स्टिक्स बनाऊंगी और उसको फैदर पर लगाऊंगी। तो स्टिक्स बनाने के लिए मैं ब्रश, पतला वाला ब्रश लिया है ताकि मेरी जो स्टिक्स हैं वो ज़्यादा मोटी ना बने और उसके ऊपर रोल रोल करके मुझे ऐसे स्टिक्स रेडी करनी है। न्यूज़पेपर क्योंकि ईज़िली अवेलेबल है और वेस्ट आइटम है, best out of waste भी हो जाता है ये। और इससे मैं ऐसे 10-12 स्टिक्स बनाकर रेडी कर लूँगी और ज़्यादा बड़ी स्टिक्स हमको नहीं बनानी है। और स्टिक्स को ना थोड़ा राउंड राउंड करके घुमाते जाएंगे ना तो वो टाइट भी हो जाती हैं, तो वो ज़्यादा लूज़ लूज़ नहीं रहती हैं और इन बहुत ईजिली बन जाती हैं। तो न्यूज़पेपर ईजिली अवेलेबल है तो उसके साथ क्राफ्ट करना और भी आसान है। तो ये मेरी सारी स्टिक्स रेडी हो गई हैं और अब मैं फैदर को ना पेपर से कट करके अलग रख लूँगी ताकि मैं फैदर की शेप में ही स्टिक्स को लगा पाऊँ। तो मैं यहाँ पे फैदर को कट कर लेती हूँ और अब स्टिक्स को इनके ऊपर फेविकोल से लगाएंगे। तो चलिए, ये हमारा फैदर कट गया है और अब इसके ऊपर फेविकोल लगाते हैं और फेविकोल लगाकर फिर स्टिक्स को लगाते जाएंगे। स्टिक्स को लगाने के लिए पहले उसको कॉर्नर से थोड़ा सा काट लेंगे क्योंकि वो वहाँ से ना ट्रायंगल शेप एक बाहर निकला हुआ होता है, तो फिनिशिंग आना बहुत ज़रूरी है। और बस ऐसे ही करके हम अपनी सारी स्टिक्स को यहाँ पर लगाते जाएंगे और पेपर को, जो ये फैदर है इसको उल्टा करके ना फिर कटिंग करेंगे कि ऊपर से तो हमें फैदर का शेप नज़र नहीं आ रहा है, तो हमें इसको उल्टा करके ही काटना होगा। मुझे ये फैदर बनाने में बहुत मज़ा आ रहा था और स्टिक्स बनाने में मुझे बहुत अच्छा लगा। तो बस मैंने सोचा क्यों ना इस ऐसे कुछ बनाया जाए कि वेस्ट भी हो, यूज़ हो जाए और बहुत कुछ अच्छा सा आइटम भी निकल आए। तो बस ऐसे मैंने अपना एक फैदर रेडी किया और <clears throat> और ये फैदर वाकई में बनने के बाद भी बहुत अच्छा लग रहा था। इसको हम कुछ और तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसके साथ एक DIY बाद में ज़रूर से यूज़ करूँगी। थोड़ा सा बड़ा फैदर बना के ना कुछ वॉल हैंगिंग टाइप में ज़रूर ट्राई करूँगी, क्योंकि ये न्यूज़पेपर लगाने के बाद ना इस, इस ये बहुत अच्छा लग रहा था। मतलब ऐसे लग रहा था जैसे कोई रोप वगैरह हमने पेस्ट किया हो। और अच्छा, जैसे अगर बीच में न्यूज़पेपर खुल जाए ना तो उनको हम फेविकोल से दोबारा से लगा सकते हैं, जैसे कि आप वीडियो में भी देख पा रहे होंगे।
मैं यहाँ पर पूरा प्रोसेस दिखा रही हूँ, न्यूज़पेपर की स्टिक्स मैंने कैसे लगाई हैं। मैं बिल्कुल भी यहाँ से पार्ट को कट नहीं कर रही हूँ ताकि आपको लग, लगाने में आसानी हो कि छोटे एरिया में भी हमने न्यूज़पेपर की स्टिक्स को कैसे लगाया है, इसलिए मैं बिल्कुल भी इस वाले पार्ट को कट नहीं कर रही हूँ। बस आप आप इस वीडियो को पूरा देखते जाइए कि मैंने यहाँ पर छोटे छोटे स्टिक्स को भी कैसे लगाया है। और मैंने इन्हीं स्टिक्स को बार बार यूज़ किया है, मैंने और स्टिक्स बार बार नई नहीं बनाई हैं। तो बस छोटी बड़ी जितनी भी स्टिक्स है इन्हीं को यूज़ करके मैंने अपना पूरा जो है फेदर कंप्लीट कर लिया है। तो ये बची हुई कटिंग्स हैं उन्हीं को मैं यहाँ पर लगाती जा रही हूँ। फेदर पर न्यूज़पेपर स्टिक करने का जो पूरा DIY है आप यहाँ पर देख सकते हैं, बिल्कुल भी स्किप ना करें वरना स्टिक करने में थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, क्योंकि मैंने भी इसकी स्टिकिंग करने में दो तीन बार ट्राई किया था तब जाकर ये मेरा ऐसा बन पाया। तो ये उल्टा करके एक्स्ट्रा जो स्टिक्स हैं उनको कट कर लेंगे और फिर दोबारा से जो बची हुई स्टिक्स हैं उनको लगाते जाएंगे। बस यही ध्यान रखना है कि बिल्कुल भी छोटी स्टिक बीच में नहीं लगानी है कि वो हमारा फेदर का जो नीचे वाला पेपर है उसको कवर ना करे। बस पेपर के ऊपर इसको ऐसे लगाते जाएंगे और अब ये कटिंग कर लेंगे ताकि बची हुई जो स्टिक्स हैं उसको ऊपर भी हम यूज़ कर पाएँ। तो यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा स्ट्रिप्स जो है कटिंग कर ली हैं और अब उनको लगाती जा रही हूँ। बस ये हमने लगा लिया और फाइनली ये हमारा फाइनल हो चुका है। बस ऊपर तक इसको स्टिक कर देंगे और एक्स्ट्रा जो लंबी स्टिक्स हैं उनको कट कर देंगे। अगर बीच में कोई गैप नज़र आता है तो वहाँ पर भी अपनी न्यूज़पेपर की स्टिक जो है लगा दें, बिल्कुल भी गैप ना छोड़ें बीच में और उसको टाइटली बहुत पास पास करके चिपकाते जाइए। फाइनली हमारा जो है फेदर कंप्लीट है। तो अब ये जो बीच वाला पार्ट है यहाँ पर भी एक हम लंबी स्टिक जो है लगा देते हैं। मैंने स्टिक को थोड़ा सा प्रेस करके ना पतला कर लिया क्योंकि राउंड में वो टर्न नहीं हो पा रहा था, तो मुझे जब मैंने इसको फ्लैट किया तो वो ईजिली लग गया। और ये अब हमारा फेदर रेडी है।
अब फेदर को मैं यहाँ पर एक बॉटल ली है। ये बॉटल मैंने बहुत आसानी से कबाड़ी के पास मिल जाती है, जो रद्दी वगैरह लेकर जाते हैं तो मैंने वहीं से ख़रीदा है और बहुत सस्ते में भी वो लोग दे देते हैं। तो इसी के ऊपर मैं अपना ये न्यूज़पेपर से जो हमने फेदर बनाया है, ये लगा रही हूँ और बहुत अच्छे से इसको लगा देंगे। फेविकॉल पूरे इसके ऊपर ही लगाना था और अच्छे से इसको, क्योंकि थोड़ा सा बॉटल टाइम लेता है स्टिक करने में तो टाइटली प्रेस करते जाएँ और उसको लगाते जाएँ। अब मैं यहाँ पर ग्लू ले रही हूँ और उसके अंदर थोड़ा सा वाटर ऐड करूँगी। पानी को और फेविकॉल का ये मिक्सचर रेडी करेंगे, इस, और ब्रश से अच्छे से मिक्स करके एक स्मूथ बैटर बना लेंगे। और इसके ऊपर हम ना टिश्यू पेपर लगाएँगे। टिश्यू पेपर लगाने से ना जो हमारा क्ले वाला इफ़ेक्ट होता है वो आ जाता है। जो क्ले के अंदर क्रीज और सलवटें नज़र आती है ना तो टिश्यू लगाने से भी वही नज़र आता है और वो टेक्सचर ना बहुत अच्छा लगता है। तो ये मैंने फेविकॉल अप्लाई कर लिया और अब इसके ऊपर मैं ये पतले वाले टिश्यू जो है ना लगा रही हूँ। और इन टिश्यू को लगाने में ज़्यादा देर नहीं लगती है, बहुत आसानी से लग जाते हैं और ड्राई भी बहुत जल्दी हो जाते हैं। ये भी ऐसा भी नहीं कि बहुत लंबा टाइम लगता है, जबकि हाँ अगर हम क्ले लगाते तो उसको क्ले लगाने में हमको पूरा एक दिन लग जाता, क्योंकि वो ड्राई होने में टाइम लेता है। और अब तो समर है तो वैसे भी टिश्यू को और ज़्यादा टाइम लगना ही नहीं है। तो ये हम ऐसे करके अपना टिश्यू लगाते जाएँगे। फेविकॉल सभी जगह पर लगा लेंगे अच्छे से, ताकि पेपर कहीं से भी ऊपर नीचे ना उठे। और जो इसकी रिंकल्स और सलवटें हैं ना, वो बहुत अच्छा इफ़ेक्ट देती हैं। फाइनली मेरी बॉटल कंप्लीट है। ये जो ऊपर वाला पार्ट है, मैं यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा टिश्यू की रोलिंग कर रही हूँ, ताकि थोड़ा सा स्मूथ सरफेस बन पाए। बस फाइनली ये हमारी बॉटल रेडी है। अब इसके ऊपर मैं ब्लैक पेंट कर रही हूँ क्योंकि मुझे एंटिक लुक देना है। और Bottle Art में ना ज़्यादातर इस टाइप का ही काम अच्छा लगता है। वैसे तो जितनी बॉटल्स देखो वो अपने आप में बहुत सुंदर लगती हैं। Bottle Art तो बहुत कमाल का होता है। एक तो बेस्ट आउट ऑफ़ वेस्ट हो जाता है, ऊपर से होम डेकोर बन जाता है और गिफ्ट पर्पज़ से भी बहुत अच्छा होता है। तो ये मैंने ब्लैक कलर कंप्लीट कर लिया है। अब मैं यहाँ पर गोल्डन कलर यूज़ कर रही हूँ तो मैं फेदर को तो पूरा गोल्डन ही कर रही हूँ और बाकी जो बॉटल है वहाँ पे मैं ड्राई ब्रश इफ़ेक्ट दूँगी। तो यही मैंने अपने फेदर को पूरा जो है गोल्डन कलर कर लिया है। मैं बॉटल की नेक को भी पूरा गोल्डन ही करूँगी।
और इसमें ना गोल्डन कलर करने के बाद ना जो हमारी फेदर है ना, उसकी भी स्टिक्स क्लियर नज़र आ रही हैं। हमारे फेदर का भी कोई पार्ट छुपा नहीं है। और अब ये मैं ड्राई ब्रश स्ट्रोक्स दे रही हूँ बाकी बचे हुए पार्ट पर, और वो बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत ग्रेसफुल हमारी बॉटल लग रही है। मैंने यहाँ पर बॉटल का नेक भी गोल्डन कर लिया है और ऐसे अब हमारी बॉटल जो है कंप्लीट है। ये हमारी बॉटल का फाइनल लुक है। और बॉटल देखने में बहुत सुंदर ही लग रही है। लग ही नहीं रहा है कि ये हमारा होममेड डेकोर है। Thanks for watching.